लेकिन आज मैं जो आपको मैसेज देने वाला हूँ उसको ध्यान से समझना सर। हम अपने दिन की शुरुआत कैसे करते हैं। कॉल गेट से भाई साब हम अपना दाफ साफ करते हैं। जिलेट से हम शेव करते हैं। पेर सोप से हम नहाते हैं। ओल्ड स्पाइस को हम शेव करने के बाद लगाते हैं। लिवाइस की हम जीन्स पहनते हैं। मैगी खाते हैं। नेस कैफे पीते हैं। सोनी देखते हैं। वोड़ा फोन यूज करते हैं। रे बैन का चश्मा पहनते हैं। रेडो और रोलेक्स जैसी घडियां पहनते हैं, टोयोटा और हुंडाई जैसी गाडियां चलाते हैं, एपल का फोन यूज करते हैं, एपल का कम्प्यूटर यूज करते हैं, मैक डॉनल्स से बर्गर खाते हैं, केफसी से चिकन खाते हैं, डॉमिनो से बीवी अपने घर के लि रुपया डॉलर के मुकाबले नीचे क्यों जा रहा है भाई भारत में बने हुए प्रोड़क्ट पर अगर हम अपना पैसा खर्च नहीं करेंगे तो भारती रुपया डॉलर के अगेस नीचे जाएगा ही जाएगा जितना सामान आप फॉर्म चीजों में विदेशी सामानों क आयात करने में अपने घर में लाने में जितने डॉलर खर्च करते हैं उसका सर रुपय की कीमत पे नहीं जाएगा कैसर एक बार अपने घर में अपने देश में बने हुए प्रोड़क्ट को यूज करना शूरू कीजिए फिर देखिए भारती रुपय की कीमत क्या होती है सि सची देशभक्ति इसमें है कि हम अपने देश में बने हुए प्रोडक्स को ज्यादा से ज्यादा यूज करें और ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्स को अपने दोस्तों को रिकमेंट करें तभी हम सच्चे देशभक्त बन पाएंगे तभी हमारी देशभक्ती सच्ची होगी नहीं तो 15 अगस की देशभक्ती अकेले 15 अगस की देशभक्ती हमारी देशभक्ती नहीं है और दोस्तों मैं आपसे कहना चाहता हूँ अगर हमने सिर्फ एक साल के लिए सिर्फ एक साल के लिए अपने भारत में बने हुए प्रोडक्स को यूज करना शुरू किया आप देखेंगे भारत कैसे विश्व गुरू बनने के डिरेक्शन में आगे जाता है और एक बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं इस वीडियो को शेर जरूर कीजेगा मैं से छोटा देना चाहता हूं ताकि आप परिशान न हो जाए फॉर्वर्ड जरूर कीजेगा आप लोगों से दिल से रिक्वेस्ट कर रहा हूं और हाँ जय हिंद और भारत मता की जय